जहें दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने युव्टी चैनल एईज़ी एशिट्यड़ी पे दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे इंडियन कोश्टकार्टट जौव 2022 के बारे में दोस्तों और bulbic DBZD यान Carrie की जो salary होती है वो कितना होती है यानि कि दोस्तो अगर आप लोग सोचते हो कि इंडियन कोश्ट गाड को जॉइन करना है और जॉइन करने के बाद आप लोग को ट्रेनिंग पिरिड में कितना सेलरी मिलेगा दिन ट्रेनिंग के बाद आप लोग को कितना सेलरी मिलेगा क्या तीनों का सेलरी एक ही रहने वाला या तीनों का salary अलग अलग होता है वो सब कुछ इस वीडियो में जानोगे साथ ज़ाधा आपको बताएंगे दोस्तों अगर आप लोगा परमोसन हो जाता है देन आप लोगा उससे में आप लोगा salary कितना मिलेगा ठीक है तो यानि कि salary की पूरी जनकारी इस वीडियो में आप लोगो देखने को मिलने वाले दोस्तों तो वीडियो को सुरू से लेकर अंतक वास कीज़ेगा और जितने भी नए candidate है चैनल को सब्सक्राइब करके वेल आइकन को प्रेस करके all पे क्लिक जरूर कर लिजेगा चले वीडियो सुरू करते और सब पूछ आप लोगो डिटेल में बता देते हैं वीडियो में आगे बनने से पहले दोस्तों बात करेंगे अनेकाडमी के बार में दोस्तों अगनी टूपमेंट जिरो नैंटीन डेज का एंडे का क्रेस कोर्स यहाँ पर दोस्तों पांच जनवरी से स्टार्ट होरे है और पांच मार्ज तक चलने वाल है यहाँ पर दोस्तों अनेकाडमी के टॉप एडुकेटर से आप लोगो पढ़ने का मौका मिलेगा और इन्होंने लगबग 15-100 से ज़्यादा कैंडेट को दोस्तों एंडे के अंदर सेलेक्शन दिलवाए ठीक है इस कोर्स का लिंक आप लोगो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप लोग पना तयार ही हो बहतर बना पाओगे लिंक के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दियाओ फटा फटा से जाओ अनेकाडमी को डाउनलोड करो तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर हमने नौटिफिकेशन को उपन के लिए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जीरिष siuesta a की रिष। ऑस के अनुशार फि興यर पैसे चेंज किया जैएंगे जैसे कि आप लोग आप लोग के अच्छे जगह पोष्टिंग होता है या नुस फेलिये हैँ पैसा रोगों को बढ़ए आप भाइसे करके बात करते दोस्तो इसमें नाव डीवे जी डी के अंदर तो नाव जीडी के अंदर लगवग meg 24,600 मालनों की 15,000 रुपे आप लोगो डेहने को मिलρέंगे ट्रेनिंग प्रेड में आप्टर ट्रेनिंग प्रेड खताम होने के बाद कहीं पोस्टिंग आप जाते हो तो 21,700 यहां पर देखने को मिलेंगे दोस्तो ठीक है जीडी वालों के ठीक है इसके अलावे भी बहुत मिलते है तो लगबग मानलों के पूरा अगर टीय डीय जो भी होते हैं और तो 21,700 और मतलब के जो भी टीय डीय है सब कुछ आप लोग के जो हाथ में पैसा आजाएंगा ठीक है अब बात करते हैं यांत्री के बारे में दोस्तो तो यांत्री के यहां पर देखोगे तो इनका जो है बैसिक पे लेवल आप लोग देख रहे हो दोस्तो यहां पर 29,200 य अधर एनांसेस बेश्ट और नेचर अफ ड्यूटी और उसके अलावा भी इनको मिलेगा दोस्तो 62,000 रुपे और इसमें जोर लो ठीक है तो यहां पर आप लोग देखोगे ने इसका सैलरी तो लगबग इसका सैलरी जो होगा दोस्तो पूरा हाथ में जो सैलरी आएगा यहां पर आप लोग को पता चल जुका है तीनों का सैलरी जो होता है सेम नहीं होता है दो का सैलरी सेम होता है जीडी और डीबी का बलकि यांतरी का सैलरी अलग होता है अब बात करते हैं कि पर्मोशन होने के बाद क्या सैलरी बढ़ सकते हैं बिल्कुल मिर भाई पर्मोशन होता है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पर्मोशन करके आप लोग कहां तक जा सकते हो पर्धान अधिकारी तक जा सकते हो और पर्धान सहायक इंजिनियर तक जा सकते हो ठीक है उसका अगर यह बन जाते हो आप लोग तो आप लोग का सेलरी उस्टेम हो जाएगा 47,600 ठीक है यह हो जाएगा लेवल 8 के तहट आप लोग का सेलरी हो जाएगे उसके बाद 6,200 आप लोग को एक्ष्टा देखने को मिलेंगे ठीक है उसका टीर डीर मिला के आप लोग लगभग यहाँ पर देखोगे दोस्तो तो से कोश्ट गार्टी में आप लोग को सेलरी देखने को मिलते हैं जो कि बहुत अच्छा सेलरी है दोस्तो आप लोग देखोगे तो और उसके बाद इसमें एक और बेनिफिट यह है दोस्तो कि जब आप लोग रिटार्यमेंट होते हो तो उस समय आप लोग को पैसे भी दिय के लिए जाते हैं लेकिन उनको घर की सिवा भी करना पड़ता है पेट भी पालना पड़ता है तब ही जाके वो लोग नौकरी की चाहत में सब कुछ करते हैं ठीक है तो यहां पर देखोगे दोस्तों तो यह salary बहुत अच्छे खास है और इतना में अराम से किसी के family चल सकते है ठीक है I hope कि आपको पूरा चीज किलियर हो गया होगा अच्छे तरह से salary के बारे में कि कोश्टगार्ट के अंदर नाभिक डीबी हो गया जीडी हो गया यांत्रिक उसमें कितने salary मिलते हैं ठीक है अगर सब कुछ समझ में आ गया तो ठीक है अगर नहीं समझ में है तो कॉमे ठीक है अगर नहीं